Assalam O Alikum दोस्तों, welcome to my YouTube channel. मेरा नाम है kashif majeed. आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं कि आप किस तरह से tiktok videos को YouTube पर अपलोड करके ऑनलाइन अर्निंग कर सकते हैं, कैसे आप YouTube पे tiktok videos को अपलोड करके पैसा कमा सकते हैं। बहुत ज़्यादा लोग एक सवाल करते हैं कि यार हमने ऐसे चैनल्स भी देखे हैं जहां पर tiktok videos अपलोड की जाती हैं एंड वो चैनल्स मोनेटाइज भी हैं, यानी कि उनसे पैसा भी कमाया जा रहा है। और जितने भी टेक यूट्यूबर्स हैं ये ये कहते हैं कि यार इस पे रीयूज़ कंटेंट आएगा, इस पे ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा और इससे अर्निंग नहीं हो सकती। तो वो कैसे करते हैं लोग? तो ये मैं आपको सवाल का आंसर भी दूंगा, ठीक है, इस सवाल का जवाब भी दूंगा एंड इसके बाद ये भी बताऊंगा कि आप कैसे कर सकते हैं और आपका चैनल कैसे मोनेटाइज होगा, ठीक है। सबसे पहले बात करते हैं उन लोगों की जिनके चैनल्स मोनेटाइज हैं एंड वो लोग tiktok videos अपलोड करके पैसा कमाते हैं। देखिए, नंबर वन चीज़ है कि जिस टाइम उन्होंने चैनल मोनेटाइज करवाया था उस टाइम आप लोगों को इस चीज़ का ख्याल नहीं था, ठीक है। उस टाइम रीयूज कंटेंट इस वजह से नहीं आता था उनके चैनल्स पे क्योंकि उस टाइम एक दो चैनल्स ही थे जो ऐसा काम कर रहे थे एंड वो लोग सेम छापा नहीं मारते थे एक दूसरे की वीडियोस का, अलग-अलग हर बंदा अपलोड करता था और सारी वीडियोस ऐसी होती थी जिसमें आप कह लें कि सिर्फ वॉइस एक ह्यूमन वॉइस होती है। जैसे अब मैं बात कर रहा हूँ तो मेरी वीडियो में कहीं पर भी कॉपीराइट क्लेम नहीं आ सकता, लेकिन अगर मेरी वीडियो में बैकग्राउंड म्यूजिक लगा हुआ है, ठीक है, एंड गाने चल रहे हैं तो मेरी वीडियो में जो है ना वो आ सकता है कॉपीराइट क्लेम, ठीक है। जितना भी बैकग्राउंड जो होते हैं, ठीक है, जितने भी आप गाने को इंडियन लगा दें कोई भी, तो उसमें आ सकता है क्लेम। अब क्या करते थे वो लोग कि वो लोग सिंपल इस तरह से जो वीडियोस होती थी फनी उनको अपलोड करते थे, व्यूज़ लिए उन्होंने एंड वो रीयूज़ कंटेंट में नहीं आए क्योंकि YouTube पर उस टाइम ज़्यादा वीडियोस अपलोड नहीं होती थी इस वाले से एंड उनका चैनल मोनेटाइज हो गए। अब भी वो लोग क्या करते हैं, जो लोग अभी तक हैं, लेकिन काफ़ी लोग इस तरह से चैनल डीमोनेटाइज भी हुए, ठीक है, उसके बाद YouTube की तरफ से। मगर जो लोग रह गए हैं वो ये करते हैं कि जब YouTube कोई भी टिकटॉकर एक वीडियो अपलोड करता है जो कि फनी होती है, जिसमें कॉपीराइट क्लेम का खदशा नहीं होता, ठीक है, एक मिनट की फनी वीडियोस भी लोग डालते हैं वहाँ पे, उसकी वीडियो डायरेक्टली जैसी वो अपलोड करते हैं वहाँ से डाउनलोड करते हैं एंड अपलोड कर देते हैं। तो उनकी तरफ कोशिश यही होती है मैक्सिमम चांसेस में रीयूज कंटेंट नहीं आता, मगर वो भी एक किस्म के कहने के बॉर्डर पे होते हैं, स्ट्राइक पे ही होते हैं, ठीक है, कभी भी उनके लिए भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो वो लोग तो ऐसे ही करते थे, लेकिन अब आप कैसे कर सकते हैं, आपके पास है दो तरीके। एक तो ये है कि अगर आप टिकटॉकर हैं, ठीक है, नंबर वन तरीका, अगर आप टिकटॉकर हैं, टिकटॉक पे कंटेंट अपलोड करते हैं बाकायदा, तो फिर आप ये कर सकते हो कि आप एक मिनट के वहाँ पे वीडियोस बनाना शुरू कर दो ऐसे जो कि फनी हो, जिसमें आपको बैकग्राउंड जो है ना वो साउंड या फिर कह रहे हैं कि म्यूजिक अपलोड ना करना पड़े, साथ लिपसिंग ना कर रहे हो, ठीक है, आप जस्ट अपनी वॉइस में कोई भी फनी वीडियो बनाएं एंड उसको बाद में आप YouTube पे भी अपलोड करें और वहाँ से भी अर्निंग करें, ठीक है। नंबर वन तरीका ये। अगर आप अब टिकटॉकर नहीं है, आप समझते हैं कि यार मैं तो टिकटॉकर नहीं हूँ, मैं अब कैसे सिर्फ वहाँ से कॉपी पेस्ट करूँगा तो क्या मोनेटाइज होगा चैनल? बिल्कुल भी नहीं होगा। अगर आप सिर्फ कॉपी पेस्ट करेंगे तो वहाँ से चैनल मोनेटाइज नहीं होगा। आपके पास एक इशू आएगा जिसको कहते हैं रीयूज कंटेंट, मतलब आपने कंटेंट रीयूज किया, दोबारा से यूज़ किया, तो YouTube ये इशू डालेगा एंड अब जो है ना वो आपके लिए प्रॉब्लम होगी। अब करना क्या होगा, अगर आपने ऐसा करना है तो आप क्या कर सकते हैं कि आप जो है ना वो सिंपल रीयूज सॉरी जो भी टिकटॉक का जो कंटेंट होता है उसके ऊपर आप रिएक्शन वीडियोस बना सकते हैं। अब ये क्या होती है, इससे मुराद ये है कि जैसे आपने वकार ज़का को देखा होगा, वो रिएक्शन वीडियोस बनाता है। एक साइड पे स्क्रीन पे आप छोटी सी उनकी वीडियो लगाएंगे टिकटॉकर की, जो भी आपको फनी वीडियो लग रही हो, जिसमें कॉपीराइट क्लेम ना हो, ठीक है, कोशिश कीजिएगा जिसमें सॉन्ग्स वगैरह ना हो, एक साइड पे वो लगाएं, सेकंड साइड पे आप खुद बैठ जाएं, ठीक है, एंड उस पर रिएक्शन दें, जो भी वो बात कर रहा है, जैसे भी वो कर रहा है, उस पर जस्ट एक रिएक्शन दें। ऐसे बहुत से चैनल्स YouTube पे हैं रिएक्शन चैनल्स, जो कि वैसे भी YouTube का एल्गोरिदम है जिसमें YouTube के बताता है कि रिएक्शन चैनल्स हम मोनेटाइज करते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आपका चैनल मोनेटाइज हो सकता है, जिसमें आप 70% से या कह लें कि 60% से 70% क्रिएटिविटी शो करेंगे। मतलब आप बा, खुद बात कर रहे होंगे, खुद रिएक्शन दे रहे होंगे कि यार इसने क्या बात कर दी, हंस रहे होंगे उसमें, ठीक है, और कोई भी फनी वीडियोस उठाएंगे उसके ऊपर रिएक्शन देंगे। तो एक तो इसमें व्यूज़ भी बहुत ज़्यादा आते हैं, ठीक है, आप जाके YouTube पे लिख लीजिए कि टिकटॉक रिएक्शन वीडियोस, उस पर व्यूज़ बहुत ज़्यादा हैं। दूसरे नंबर पर ये वीडियोस मोनेटाइज होती हैं। तो अगर आपने इस टाइम टिकटॉक वीडियोस अपलोड करके YouTube से पैसा कमाना है तो आपके पास ये तरीका है, या फिर आप टिकटॉक पे कंटेंट बनाएं एंड उस कंटेंट को YouTube पे अपलोड करें, जिससे आप टिकटॉक पे फेमस हो सकते हैं एंड YouTube पे भी ग्रोथ हासिल कर सकते हैं। I hope so आपको ये तीनों क्वेश्चंस के आंसर मिल गए होंगे, कैसे उन लोगों ने मोनेटाइज करवाए थे चैनल, कैसे आप लोग करवा सकते हैं, और तीसरा भी मैंने आपको जो जो भी आपको पॉइंट था, ठीक है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाजमी से आप लाइक करना। अगर आप लोगों ने कोशिश करनी हो फेसबुक, फाइवर या यूट्यूब या YouTube SEO से अर्निंग करने के, ठीक है, फेसबुक से अर्निंग करने का, तो आपको नीचे नंबर मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां पे मैसेज कर सकते हो। ये पेड कोर्सेज हैं, इनकी थोड़ी बहुत प्राइस है। अगर आपने ना करने हो तो आप मेरी वीडियोस देखें YouTube पर। <laughs> अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ बेल आइकन को प्रेस करें, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, अपना रखिएगा बहुत सारा ख्याल। अल्लाह हाफ़िज़ नासिर।